हरियाणा से भाजपा के राज्यसभा सांसद रामचंद्र जांगड़ा हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। रामचंद्र जी, चंडीगढ़ हरियाणा पंजाब की राजधानी है, लेकिन उसमें सेंट्रल सर्विस रूल्स लागू होगा जो नोटिफिकेशन आया है। पंजाब में राजनीतिक दल इसको लेकर बहुत सारे सवाल उठा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि पंजाब के अधिकारों को, जो चंडीगढ़ पर उनके अधिकार हैं, उसे कमजोर किया जा रहा है।
ये मौजूदा पंजाब सरकार की सस्ती लोकप्रियता प्राप्त करने की एक सोची समझी साजिश है। चंडीगढ़ दोनों प्रदेशों की राजधानी होने के साथ साथ ये भी ध्यान में रहना चाहिए, ये यूनियन टेरिटरी है और यूनियन टेरिटरी में केंद्रीय सरकार के कानून लागू होते हैं और केंद्रीय सरकार के कानून के अनुसार एम्प्लॉयज़ को सेवन्थ के पे कमीशन का भी बेनिफिट होना चाहिए, आफ्टर रिटायरमेंट बेनिफिट भी मिलने चाहिए, ग्रेचुइटी भी मिलनी चाहिए, उनको सारी की सारी सुविधाएँ जो केंद्रीय कर्मचारियों को मिलती हैं वो मिलनी चाहिए और उसमें रिजर्वेशन पॉलिसी है जो वो भी फॉलो होनी चाहिए और मेरिट भी फॉलो होनी चाहिए। अब पंजाब सरकार एक ऐसा संविधान के विपरीत अवधारणा में बोल रही है कि हम तमाम जितने भी कच्चे कर्मचारी हैं उनको पक्के करने की घोषणा करते हैं, उनकी मेरिट का बेस क्या है, उनमें रिजर्वेशन पॉलिसी का स्टेटस क्या है, उनको एम्प्लॉयमेंट में जो बेनिफिट्स मिलते हैं पे कमीशंस के, उनका स्टेटस क्या है, किसी को ध्यान में रखे बगैर एक अंधाधुंध एक काम अपनी तरफ से डिक्लेयर कर दिया, ये तुगलकी आदेश हैं और उन आदेशों को छुपाने के लिए, एक सस्ती लोकप्रियता प्राप्त करने के लिए वो पंजाब का इशू उठा रही है।
पार्लियामेंट में भी चाहे वो कांग्रेस के सांसद हों या अकाली दल हों, सब ये कह रहे हैं कि भाई जो पंजाब का राइट बनता है, उन्नीस सौ छियासठ का जो पुनर्गठन एक्ट है, सिक्सटी फोर्टी की जो बात थी, अनडिवाइडेड पंजाब के रूल लागू होने थे, उसके खिलाफ केंद्र सरकार जा रही है।
नहीं, आज आप पार्टी के हमारे माननीय सदस्य हैं मिस्टर संजय, उन्होंने ये इशू उठाया था जीरो आवर में और मेरी समझ में वहाँ कोई विशेष समर्थन नहीं मिला है, एक दो ने एसोसिएट उनके साथ किया है। सभी लोग समझते हैं कि कर्मचारियों का भला केंद्रीय नीति उन पर लागू होने में ही है।
इससे पंजाब या हरियाणा की जो चंडीगढ़ पे दावेदारी है उस पर कोई असर पड़ रहा है क्या?
नहीं, यूनियन टेरिटरी यूनियन टेरिटरी और दावेदारी पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है, वो अलग विषय है राजधानी का। ये तो क्योंकि यूटी क्षेत्र है तो कर्मचारियों के विषय में जो बात है, कर्मचारियों को वही स्टेटस मिलना चाहिए जो केंद्रीय कर्मचारियों को मिलना मिलता है और उसी में वो वहाँ के कर्मचारियों का फायदा है और कर्मचारी भी इस बात को समझते हैं। तो इसमें पंजाब एक निरर्थक एक गलत बात को हवा दे रहा है। हरियाणा की इसमें कोई वो नहीं है, हरियाणा तो जानता है इस बात को कि कर्मचारियों का भला कहाँ पर है।
सर, एक सवाल है, पंजाब चुनाव के बाद हरियाणा में आम आदमी पार्टी विस्तार कर रही है, लगातार लोग शामिल वो कर रहे हैं खिलाड़ियों को या दूसरे लोगों को, आपको क्या लग रहा है कि एक विकल्प के तौर पर या चुनौती के तौर पर वहां दिख रहे हैं क्या वो?
हरियाणा प्रदेश में आप पार्टी को कुछ नहीं मिलने वाला है। पंजाब में क्योंकि स्थिति ऐसी थी, अकाली दल और भाजपा जो एक समय मिलकर चुनाव लड़ते थे, अकाली दल और भाजपा अलग अलग हो गए। कांग्रेस ने नेतृत्व परिवर्तन के बाद एक अनिश्चितता की स्थिति खड़ी कर ली अपने ही पार्टी के अंदर, तो वहाँ पर अमरिंदर सिंह उनसे अलग हो गए। तो पंजाब में एक वैक्यूम हो गया वहाँ पर कि राजनीति कहाँ जाए। वहाँ पर जो लोक लुभावने नारे और तत्कालिक परिस्थितियों को देखते हुए जो झूठे नारे थे वो उनमें आप सफल होगी। और क्योंकि हमारी एक राष्ट्रीय पार्टी है और हम राष्ट्रीय मुद्दों पर ही बात करते हैं और राष्ट्रीय विषय को लेकर ही चलते हैं, हम कोई ऐसी बात नहीं करते कि जो वोट की राजनीति का हिस्सा बने। इसलिए लेकिन आप पार्टी एक स्वतंत्र दल है, अपना कुछ लोगों का वो अपना कुछ भी कर सकते हैं, उनके सामने कोई नीति नियम कुछ होता नहीं और लोग उसके अंदर आ गए क्योंकि वैक्यूम था पंजाब में। हरियाणा में कोई वैक्यूम नहीं है। हरियाणा में हमारी सरकार बेहतरीन तरीके से मनोहर लाल जी के नेतृत्व में चल रही है और तमाम वर्ग इससे खुश हैं, चाहे वो किसान है, चाहे कर्मचारी है, चाहे दलित है, चाहे पिछड़ा वर्ग है, चाहे व्यापारी है। सबको पता है कि हरियाणा सरकार की नीतियां ठीक हैं, तो हरियाणा प्रदेश में आपको कुछ मिलने वाला है नहीं।
मतलब पंजाब में जो हुआ उसका असर या उसकी हवा हरियाणा में नहीं आ रही है?
नो, हरियाणा में कोई इसका असर होने वाला नहीं है। ये तो जब भी कोई ऐसे होते हैं जो फ्यूज किस्म के जो नेता होते हैं और जिनको कहीं कोई स्थान मिलता है दिखाई नहीं देता, तो वो फ्यूज किस्म के जो लोग ना इधर उधर भगदड़ में जाते हैं। अब यहाँ पर क्योंकि नेतृत्व कुशल था और मजबूत था उत्तर प्रदेश में, तो ये जितने स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे जो लोग गए थे वो कहाँ हैं? उनकी जमानतें जब्त हुई है बीजेपी छोड़ने के बाद, बीजेपी से अलग होने के बाद। तो जैसी स्थिति उत्तर प्रदेश में है वैसे ही हरियाणा में भी है। भगदड़ मचाने वालों का हरियाणा में पल्ले पड़ने वाला कुछ नहीं है।
बहुत बहुत धन्यवाद। रामचंद्र जांगड़ा, भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद हरियाणा से तमाम विषयों पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ Varun Goyal, MH one prime, Delhi.